हेलो दोस्तों, be wise and wealthy channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे RAILTEL के बारे में। जी हाँ दोस्तों, RAILTEL में तीन बड़ी खबरें निकल के सामने आ रही है और ये खबर दोस्तों डायरेक्टली शेयर होल्डर्स को यानी कि दोस्तों हमको बेनिफिट करने वाली है लॉन्ग टर्म में। तो क्या ये खबर है आपको डिटेल में समझाने वाला हूँ और साथ ही दोस्तों टेक्निकल चार्ट पे एक बार फिर से आपको मैं फ्रेश बाइंग लेवल बताने वाला हूँ और नियर टर्म में यहाँ पर कितने टारगेट हमको मिल सकते हैं, इसके पीछे क्या रैशनल है, पूरा दोस्तों आपको यहाँ पर समझाने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, काफी इंसाइट आपको मिलने वाली है इस वीडियो में। अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के अपडेटेड एंड इन्फॉर्मेटिव कॉन्टेंट के लिए। तो चलिए सबसे पहली खबर पर हम चलते हैं। तो पहली खबर है दोस्तों यहाँ पर RAILTEL को इंडियन एयरफोर्स से 89 करोड़ का ऑर्डर मिला है। जी हाँ दोस्तों, 89 करोड़ का ये एक और नया ऑर्डर मिला है। और आपने देखा होगा रिसेंटली दोस्तों हमने पिछले पाँच छः महीने में कितने ऑर्डर्स यहाँ पर RAILTEL को मिलते हुए देखे, ठीक है। क्योंकि दोस्तों देखिए जिस प्रकार के बिजनेस मॉडल में है, जिस प्रकार के सेक्टर में है, ये ब्रॉडबैंड सर्विसेज, वीपीएन सर्विसेज ये कंपनी प्रोवाइड करती है, टेलीकॉम नेटवर्क क्रिएट करने का काम करती है और इसका पूरा बिजनेस मॉडल हम दोस्तों डिटेल में समझ चुके हैं। तो ये जो बिजनेस सेक्टर में जुड़ी हुई है दोस्तों यही भविष्य होने वाला है। तो RAILTEL दोस्तों बहुत अच्छी कंपनी है और देखिए वापस से एक ऑर्डर मिला है तो इसको लगातार दोस्तों इसकी ऑर्डर बुक और मजबूत होती जा रही है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर अगर आप इसमें इन्वेस्टेड हैं तो इसको डेफिनेटली आपको होल्ड करना चाहिए। आपको बहुत जल्द कितने टारगेट मिलेंगे अभी हम टेक्निकल चार्ट पे बात करेंगे। देखिए 89 करोड़ का दोस्तों ये ऑर्डर मिला है और दो साल का ये ऑर्डर है जहां पर कि ये प्रोवाइड कराएगी comprehensive annual maintenance for the EFnet equipment and associated items for two years. यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये लेटेस्ट दोस्तों आज ही की अभी की न्यूज़ है, अभी ये दोस्तों ऑर्डर मिला है इसको, ठीक है। चलिए ये हो गया पहला। तो एक और ऑर्डर मिला है, मतलब कि दोस्तों आप ऑर्डर बुक यहाँ से देख सकते हैं आप कितनी हेल्दी हो चुकी है RAILTEL की। इसी के बेसिस पे दोस्तों मैंने पिछली बार आपको बताया था कि इस ऑर्डर बुक के बेसिस पे हमको यहाँ से डेफिनेटली इनका जो रेवेन्यू ग्रोथ है क्लियरली विजिबल है और इसी के बेसिस पे हमने टारगेट भी डिसाइड किए थे। अभी फिर से एक बार हम यहाँ पर बात करेंगे। चलिए सेकंड है दोस्तों, आप देख सकते हैं आज करीब इसमें 1.50% की हमको अप्रॉक्स मतलब उतनी तेजी देखने को मिल रही है, जो कि एक पॉजिटिव चीज़ है। डिलीवरी आप देख सकते हैं 51% की शानदार डिलीवरी है। और दोस्तों यहाँ पर दूसरी न्यूज़, तीसरी न्यूज़ क्या है, चलिए ये भी बताता हूँ आपको। तो जी हाँ दोस्तों देखिए 25 जून है आज, आज यहाँ पर रिजल्ट आने वाले हैं, साथ ही डिविडेंड भी अनाउंस होने वाला है। तो ये होगी दोस्तों दूसरी न्यूज़, ये होगी तीसरी न्यूज़। तो पहली है ऑर्डर मिला है और रिजल्ट आने वाले हैं। पूरी उम्मीद है दोस्तों रिजल्ट अच्छे आएंगे, क्योंकि पिछले कई टाइम से इन्होंने काफ़ी ऑर्डर जो हैं यहाँ पर विन किए हैं, जिसकी वजह से इनकी जो रेवेन्यू ग्रोथ है हमको अच्छी खासी होते हुए देखने को मिल सकती है इस क्वार्टर में भी। एंड डिविडेंड भी दोस्तों अनाउंस करने वाली है। इकतीस मार्च को जो डिविडेंड अनाउंस किया था वो इंटरिम डिविडेंड था, अब दोस्तों यहाँ पर फाइनल डिविडेंड अनाउंस होता हुआ हमको देखने को मिलेगा और अब पता चलेगा फाइनली कितनी डिविडेंड यील्ड निकल के सामने आती है। और जैसे ही रिजल्ट आएंगे दोस्तों हम आपको फिर से अपडेट करेंगे एक और वीडियो बना के, तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। हालांकि अभी इंटरिम डिविडेंड के हिसाब से आप देखें तो इसकी डिविडेंड यील्ड करीब 0.70% के आसपास निकल के आती है, लेकिन फाइनल डिविडेंड दोस्तों अगर कंपनी अच्छा देती है तो यहाँ पर मुझे लग रहा है कि एटलीस्ट एक से डेढ़ से दो परसेंट के आसपास डिविडेंड हमको मिलता हुआ देखने को मिलेगा। इसको हम कैलकुलेट करेंगे जैसे ही दोस्तों कंपनी का जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट आएगा उसमें आप फिर जैसे ही आएगा आपके साथ फिर से एक बार डिस्कस करेंगे, पूरी यील्ड निकालने की कोशिश करेंगे और लॉन्ग टर्म में इसका कैसा कितना फायदा होगा ये भी हम बात करेंगे उसी टाइम। तो ये है दोस्तों तीन न्यूज़ जो यहाँ पर अल्टीमेटली शेयर होल्डर्स को फायदा पहुंचाएगी, यानी हमको दोस्तों लॉन्ग टर्म में RAILTEL का शेयर यहाँ से भागता हुआ देखने को मिल सकता है। चलिए अब बात करें क्या है इसके फ्रेश बाइंग लेवल। देखिए दोस्तों फ्रेश बाइंग लेवल इसका सीएमपी पे ही है। जी हाँ दोस्तों, आप पूछेंगे कैसे, तो आप देखें दोस्तों ये जो है, ये जो मार्क्स हैं, ये जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर जो है लाइंस आप देख रहे हैं ऑलरेडी मार्क्ड हैं। आपने अगर हमारे पुराने वीडियोस को फॉलो कर रहे हैं तो आपको इस लेवल पे दोस्तों बताया था बाई कीजिए, मैंने आपको इस लेवल पे बताया बाई कीजिए, मैंने आपको यहाँ बोला बाई कीजिए, फिर से बोल रहा हूँ दोस्तों यहाँ बाई कीजिए। इसका टारगेट, पहला टारगेट इसका ऑल टाइम हाई होगा करीब 190 का, या फिर आप मान के चलिए ऑल टाइम हाई को भी ये ब्रेक करेगा, 200 का टारगेट इसका मुझे नजर आता है। अगर आप नीचे देखेंगे, चलिए मैं आपको यहाँ पर आर्ली चार्ट पे दिखाता हूँ, आर्ली नहीं थर्टी मिनट पे देखते हैं, यहाँ पर आपको देखिए क्या दिखेगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर 30 मिनट में देखिए यहाँ पर बाइंग होती जा रही है लगातार। आप देखिए दोस्तों बाइंग की वॉल्यूम्स की कैंडल्स आपको देखने को मिल रही है, मतलब कि दोस्तों इस स्तर पे इस, इस एरिया में यहाँ पर बाइंग हो रही है, कोई ना कोई दोस्तों यहाँ पर बाय कर रहा है। ठीक है, ये जो है एक बार ब्रेकआउट दिया, और हमेशा आपको बताता हूँ ब्रेकआउट के बाद क्या होता है, रिट्रेसमेंट। रिट्रेसमेंट कंसोलिडेशन जोन में आ रहा है, रिट्रेसमेंट में, तो यहाँ से ये फिर से एक बार ब्रेकआउट देगा कंसोलिडेशन जोन का और आपको भागता हुआ देखने को मिलेगा। तो यहाँ से दोस्तों इसका जो पहला टारगेट होगा करीब ये है इसका, जहाँ से ये वापस से नीचे आया रेजिस्टेंस लेकर 165 पहला टारगेट, 190 दूसरा टारगेट और 200 इसका तीसरा टारगेट। और 200 के भी ऊपर जाने की पूरी पोटेंशियल रखता है, क्योंकि इनकी जो ऑर्डर बुक है हेल्दी है और जिस सेगमेंट में जिस सेगमेंट जिस सेक्टर में काम कर रहे हैं दोस्तों वहाँ पर डेफिनेटली ग्रोथ हमको देखने को मिलने वाली है। और जिस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है इंडियन रेलवेज का, RAILTEL दोस्तों यहाँ पर एक आ, इसका एक आप समझ सकते हैं कि काफ़ी वैल्यू ऐड कर सकता है और इसके हमको बैलेंस शीट में यानी कि इसके जो top line bottom bottom line में हमको ग्रोथ देखने को मिल सकती है। और डेफिनेटली देखिए आप धीरे धीरे पहले ये बेस बनाए, फिर ये बेस बनाए, फिर ये बेस बनाए, अब ये बेस बना रहा है। आप समझ सकते हैं कि दोस्तों यहाँ से ऊपर जाएगा, फिर एक बेस बनाएगा, फिर यहाँ से ऊपर जाएगा, तो इसी इसी पैटर्न में ये शेयर चलेगा। तो आप थोड़ा पेशेंस रखेंगे तो आपको दोस्तों यहाँ पर मेरे ख्याल से 300 के टारगेट भी मिल सकते हैं आपको आने वाले सालों में। तो आप होल्ड करके रखिए, बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है, गवर्नमेंट की कंपनी है, फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं। अब देखते हैं कितना डिविडेंड देती है, तो डिविडेंड यील्ड भी अगर अच्छी निकल के आ गई तो और दोस्तों वारे न्यारे हो जाएंगे हमारे। तो इस शेयर को होल्ड करके रखिए, कोई घबराने की बात नहीं है, बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है और लॉन्ग टर्म में आपको बहुत अच्छा रिवार्ड करे रिवॉर्ड करेगी। तो आई होप दोस्तों ये छोटा सा एनालिसिस आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कोई भी क्वेश्चन है आपके तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को इसी तरह के अपडेटेड कॉन्टेंट के लिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.